हेलो मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो में आज मैं आपको poverty के कुछ कॉजेज़ बताऊंगी, यानी किन किन कारणों से गरीबी होती है, गरीबी क्या होती है यानी poverty क्या है और इसके कौन कौन से दो एस्पेक्ट हैं, relative poverty और absolute poverty. इस पे मैंने वीडियो बना दी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मेक श्योर आप उस वीडियो को देखें ताकि आपको ये वीडियो और अच्छे तरीके से समझ में आए। तो अब हम जानते हैं कि poverty के कॉजेज़ क्या-क्या होते हैं। कुछ इकोनॉमिकल कॉजेज़ होते हैं, कुछ सोशल कॉजेज़ होते हैं और कुछ पॉलिटिकल कॉजेज़ होते हैं। पहले हम देखते हैं कि इकोनॉमिकल कॉजेज़ क्या होते हैं। सबसे पहली जो चीज़ है वो है unequal distribution of income and wealth. हमारी कंट्री में क्या है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन है इनकम का वो बहुत ही इम्प्रॉपर है, यानी कुछ लोग बहुत ज़्यादा अमीर हैं और कुछ लोग बिल्कुल poverty line के बिलो हैं। तो ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन है, सबको एक बराबर डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है, कुछ को बहुत ज़्यादा मिल गया है और कुछ को बिल्कुल ही नहीं मिल रहा। तो ये जो इनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन है इनकम का, ये भी एक poverty का कारण होता है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है अनएम्प्लॉयमेंट, यानी लोगों के पास ऐसा जॉब नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं है जिससे वो अपनी इनकम को जनरेट कर सके, पैसे कमा सके। नेक्स्ट चीज़ is low per capita income. Per capita income जो होता है वो एक एवरेज एनुअल इनकम होता है कि एक कंट्री में एक बंदा एक साल में कितना एवरेज कमा रहा है, ठीक है, ये एक एवरेज इनकम निकाला होता है पर ईयर का, ठीक है। तो लो पर कैपिटा इनकम यानी लो एवरेज इनकम आ रहा है, जिस कारण से भी गरीबी होती है। नेक्स्ट चीज़ is population growth. Population growth होने के कारण क्या होता है कि जॉब में कमी आ जाती है। हाँ, जॉब में कमी आ जाती है, साथ ही साथ और भी ऐसे बहुत से रीजंस होते हैं, लोगों का खर्चा बढ़ जाता है, एक्सपेंस बढ़ जाता है। जैसे आपको अगर दो बच्चे पालने हैं तो आपको कम खर्च पड़ेगा, पर यहीं अगर आप दस बच्चे कर लेते हैं तो आपका क्या होगा, खर्च बढ़ जाता है। तो पॉपुलेशन ग्रोथ होने के कारण भी जो poverty होती है उसमें इन्हेंसमेंट होता है और ज़्यादा गरीबी आ जाती है। अगली जो चीज़ है वो है बैकवर्ड टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी भी अच्छी नहीं है, जिस कारण से भी poverty आती है। ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं है कि लोगों, लोग अच्छा कर सके, इकोनॉमी का ग्रोथ हो सके, उतनी इकोनॉमी की ग्रोथ नहीं हो पाती है, जिस कारण से लोगों की इनकम कम होती है। इनकम कम होने की वजह से वो poverty फेस करते हैं, ठीक है। प्राइस इन्फ्लेशन यानी इन्फ्लेशन यानी होता है कि प्राइस जब बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है किसी भी प्रोडक्ट की, किसी भी गुड्स की, जब प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, हद से अधिक बढ़ जाती है, तो हम उसे प्राइस इन्फ्लेशन कहते हैं, ठीक है। अचानक से जब प्राइस में इंक्रीज हो जाता है तो, तो ऐसा होने से भी poverty आ जाती है। क्यों? क्योंकि इनकम नहीं बढ़ी और प्राइस बढ़ गया गुड का, तो ऐसा होने से क्या होता है कि लोग अब उस चीज़ को परचेज नहीं कर पाते हैं, ठीक है। तो इस कारण से भी poverty आती है। अब हम बात करते हैं कुछ सोशल कॉजेज़ की। सोशल कॉज में भी हो जाता है, जैसे कुछ लोग होते हैं जो कास्ट के कारण बहुत लोग को जॉब नहीं देते हैं, ठीक है, कास्ट के कारण भी लोगों की इनकम नहीं हो पाती कि अरे ये लोअर कास्ट का है, इसे सिर्फ छोटे ही काम दो, हाँ ऐसा भी होता है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल ही गलत बात है, ऐसा हमारे सोसाइटी में बिल्कुल नहीं होना चाहिए। हम सबको एक दूसरे को एक नज़र से बिल्कुल देखना चाहिए। तो इस कारण से कारण इस तरह के सोशल इश्यूज और भी बहुत सारे हैं कि छोटे कास्ट हैं इनको जॉब मत दो। फिर इस तरह से और भी लोग कहते हैं कि बहुत लोग शादियों में खर्चा कर देते हैं, हाँ अपनी इनकम से ज़्यादा वो दिखावे में खर्चा कर देते हैं। इंडियन सोसाइटी में ये चीज़ होता है कि लोगों को दिखाने के चक्कर में वो अपनी इनकम से ज़्यादा खर्च कर जाते हैं, जिस कारण से भी poverty आती है। तो इस तरह के जो कॉजेज़ होते हैं ये सोशल कॉज के अंदर आते हैं। लास्ट जो कॉज है वो है पॉलिटिकल कॉज। कुछ गवर्नमेंट्स भी होती हैं जो एक्शन बहुत ज़्यादा नहीं लेती हैं, बहुत ज़्यादा गरीबों के बारे में नहीं सोचती हैं, उनके हित में कोई बहुत ज़्यादा प्लान्स नहीं बनाती हैं, जिस कारण से भी ये जो poverty है वो लोग जो poverty में है वो कंटिन्यू होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से ये कुछ कारण हो गए poverty के, जिनके कारण आज भी हमारी सोसाइटी में गरीबी है। आपकी नज़र में अगर और कोई पॉइंट्स है जिससे poverty कॉज होती है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे करके बताइए। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिली हो तो इस वीडियो को लाइक करिए। चैनल से नहीं जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप स्टूडेंट्स का ही चैनल है, ये आपका ही चैनल है, आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो और कौन करेगा। प्लीज़ मुझे सपोर्ट करिए, अपना आशीर्वाद दीजिए। सो वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर कोई क्वेरी हो, कोई टॉपिक हो जो आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो को यहीं एंड करते हैं। Thank you.